हमारे कुछ दोस्तों ने जानना चाहा था कि बाइक या मोटरसाइकिल का इंश्योरेंस कितने रुपए में होता है। कुछ लोगों ने ये भी पूछा था कि बाइक का थर्ड पार्टी इंश्योरेंस कराने पर कितना पैसा लगता है। कुछ लोगों ने ये भी जानना चाहा था कि बाइक का कम्प्रीहेंसिव इंश्योरेंस कराने पर कितना पैसा लगता है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपके इन सभी प्रश्नों का उत्तर देंगे और बाइक इंश्योरेंस से जुड़ी अन्य उपयोगी जानकारियां भी साझा करेंगे। तो वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि बाइक का इंश्योरेंस कितने रुपए में होता है। बीमा नियामक एवं विकास प्राधिकरण द्वारा 1 जून 2022 को थर्ड पार्टी इंश्योरेंस की नई कीमत लागू की गई है। इसमें पेट्रोल या डीजल से चलने वाले बाइक या स्कूटर के लिए थर्ड पार्टी इंश्योरेंस की कीमतें अलग रखी गई हैं और इलेक्ट्रिक बाइक व स्कूटर के लिए थर्ड पार्टी इंश्योरेंस की कीमतें अलग रखी गई हैं। तो चलिए हम टेबल के माध्यम से बताएंगे कि पेट्रोल या डीजल से चलने वाले बाइक या स्कूटर के लिए कितना पैसा लगेगा। जैसा कि आप देख रहे हैं कि पहले कॉलम में वाहन की इंजन क्षमता है और दूसरे कॉलम में एक साल के लिए बीमा कीमत है और तीसरे कॉलम में तीन साल के लिए बीमा कीमत लिखा हुआ है। पचहत्तर सीसी से कम क्षमता की बाइक या दोपहिया वाहन की एक साल के लिए बीमा कीमत होगी पाँच सौ अड़तीस रुपये प्लस अठारह प्रतिशत जीएसटी। वहीं तीन साल के लिए बीमा कीमत होगी दो हजार नौ सौ एक रुपये प्लस अठारह प्रतिशत जीएसटी। पचहत्तर सीसी से एक सौ पचास सीसी क्षमता की बाइक या दोपहिया वाहन की एक साल के लिए बीमा कीमत होगी सात सौ चौदह रुपये प्लस अठारह प्रतिशत जीएसटी। वहीं तीन साल के लिए बीमा कीमत होगी तीन हजार आठ सौ इक्यावन रुपये प्लस अठारह प्रतिशत जीएसटी। एक सौ पचास सीसी से तीन सौ पचास सीसी क्षमता की बाइक या दोपहिया वाहन की एक साल के लिए बीमा कीमत होगी तेरह सौ छाछठ रुपये प्लस अठारह प्रतिशत जीएसटी। वहीं तीन साल के लिए बीमा कीमत होगी सात हजार तीन पैंसठ रुपये प्लस अठारह प्रतिशत जीएसटी। तीन सौ पचास सीसी से अधिक क्षमता की बाइक या दोपहिया वाहन की एक साल के लिए बीमा कीमत होगी दो हजार आठ सौ चार रुपये प्लस अठारह प्रतिशत जीएसटी। वहीं तीन साल के लिए बीमा कीमत होगी पंद्रह हजार एक सौ सत्रह रुपये प्लस अठारह प्रतिशत जीएसटी होगी। अब हम बात करेंगे इलेक्ट्रिक बाइक या स्कूटर के लिए थर्ड पार्टी इंश्योरेंस रेट की। तीन किलोवाट से कम क्षमता की इलेक्ट्रिक बाइक या दोपहिया वाहन की एक साल के लिए बीमा कीमत होगी चार सौ सत्तावन रुपये प्लस अठारह प्रतिशत जीएसटी। वहीं तीन साल के लिए बीमा कीमत होगी दो हजार चार सौ छाछठ रुपये प्लस अठारह प्रतिशत जीएसटी। तीन किलोवाट से सात किलोवाट क्षमता की इलेक्ट्रिक बाइक या दोपहिया वाहन की एक साल के लिए बीमा कीमत होगी छह सौ सात रुपये प्लस अठारह प्रतिशत जीएसटी। वहीं तीन साल के लिए बीमा कीमत होगी तीन हजार दो सौ तिहत्तर रुपये प्लस अठारह प्रतिशत जीएसटी। सात किलोवाट से सोलह किलोवाट इलेक्ट्रिक बाइक या दोपहिया वाहन की एक साल के लिए बीमा कीमत होगी एक हजार एक सौ इकसठ रुपये प्लस अठारह प्रतिशत जीएसटी। वहीं तीन साल के लिए बीमा कीमत होगी छह हजार दो सौ साठ रुपये प्लस अठारह प्रतिशत जीएसटी। सोलह किलोवाट से अधिक क्षमता की इलेक्ट्रिक बाइक या दोपहिया वाहन की एक साल के लिए बीमा कीमत होगी दो हजार तीन सौ तिरासी रुपये प्लस अठारह प्रतिशत जीएसटी। वहीं तीन साल के लिए बीमा कीमत होगी बारह हजार आठ सौ उनचास रुपये प्लस अठारह प्रतिशत जीएसटी होगी।
ध्यान रखें कि टेबल में दी गई बाइक इंश्योरेंस की प्राइस लिस्ट सिर्फ थर्ड पार्टी इंश्योरेंस की है। आप अगर कंप्रीहेंसिव इंश्योरेंस पॉलिसी खरीदते हैं या एड ऑन बीमा की सुविधाएं भी जुड़वाते हैं तो फिर इंश्योरेंस पॉलिसी की कीमत बढ़ जाती है। अब हम बात करेंगे कंप्रीहेंसिव बीमा पॉलिसी कराने पर कीमत क्या होती है। अगर आप कंप्रीहेंसिव इंश्योरेंस पॉलिसी करवाते हैं तो आपको थर्ड पार्टी इंश्योरेंस और ओन डैमेज कवर दोनों प्रकार की बीमा सुरक्षाएं मिलती हैं। थर्ड पार्टी बीमा में जहां आपकी गाड़ी से किसी दूसरे व्यक्ति की गाड़ी, संपत्ति या शरीर को नुकसान का मुआवजा मिलता है, वहीं ओन डैमेज कवर में आपकी खुद की गाड़ी को नुकसान पहुंचने पर मुआवजा मिलता है। कंप्रीहेंसिव इंश्योरेंस पॉलिसी करवाने पर थर्ड पार्टी बीमा की कीमत के साथ साथ आपको ओन डैमेज कवर की कीमत भी चुकानी पड़ेगी। दोनों की कीमत जोड़कर आपका टोटल प्रीमियम बनेगा। टोटल प्रीमियम के 18% जीएसटी का भी भुगतान अलग से करना होगा। ध्यान रहे, आप चाहें तो थर्ड पार्टी इंश्योरेंस और ओन डैमेज कवर को अलग अलग भी ले सकते हैं, यहां तक कि अलग अलग कंपनियों से भी ले सकते हैं। वास्तव में ओन डैमेज कवर भी एक प्रकार का एड ऑन कवर होता है, जिसे आपकी गाड़ी को हुए नुकसान की भरपाई के लिए बनाया गया है। तो दोस्तों, ये थी बाइक, स्कूटर या दोपहिया वाहनों के लिए थर्ड पार्टी इंश्योरेंस की कीमतों के बारे में जानकारी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों में भी शेयर कर दीजिए। रुपयों पैसों से जुड़ी अन्य उपयोगी जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।